हेलो गाइस, आज की इस वीडियो के अंदर हम दो बाइकों के बीच में कंपैरिजन करने वाले हैं। लाइक ये दोनों ही बाइक 125 सीसी की रहने वाली हैं। रिसेंटली अभी 2024 में लाइक 23 जनवरी को हीरो ने एक्सट्रीम 125R को लॉन्च कर दिया है। इंडियन टू व्हीलर मार्केट में 125 सीसी सेगमेंट में कुछ ही बाइक ऐसी हैं जो कि प्राइस के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी अच्छी पावर के साथ फीचर्स ऑफर करती हैं, लाइक होंडा की SP 125 and साथ ही टीवीएस की राइडर 125। बट दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम कंपैरिजन करेंगे Tvs Raider, जिसके अंदर आपको कनेक्टेड फीचर्स काफ़ी अच्छे देखने को मिल जाते हैं, उसका Heroextreme125R से। इन दोनों बाइक्स के प्राइस लगभग सिमिलर हैं। एक लाख के एक्स शोरूम प्राइस पर इनके लाइक टॉप वेरिएंट आपको देखने को मिल जाते हैं। लाइक सबसे पहले हम बात करें Heroextreme125R के स्पेक्स के बारे में, तो दोस्तों सबसे पहले पावर के बारे में आपको एक्सप्लेन कर देता हूं। आप इस वीडियो को विदाउट स्किप किए देखना ताकि आपका डाउट क्लियर हो जाए कि आपको Heroextreme125R को बाय करना चाहिए या फिर आप Tvs Raider 125 CC की तरफ जाएँ। ओके, सबसे पहले बात करते हैं लाइक पावर के बारे में। Heroextreme125R के अंदर आपको 124.7 सीसी का air cooled four stroke single cylinder engine देखने को मिलता है। 11.4 एचपी की पावर देखने को मिलेगी आपको। 10.5 एनएम का टॉर्क दिया गया है बाइक में and BS six phase two compliant engine offer किया गया है with five speed gearbox transmission. And साथ ही बाइक के फ्रंट में आपको CBS combined braking system देखने को मिलेगी, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। एंड यहाँ पर आपको एबीएस का सपोर्ट भी दिया गया है। बाइक में फ्रंट में थर्टी सेवन एमएम के कन्वेक्शनल फोक्स दिए गए हैं टेलीस्कोपिक। रियर पार्ट में हाइड्रोलिक शॉक ऑब्जर्वर सस्पेंशन देखने को मिलते हैं विद डायमंड फ्रेम। एंड दोस्तों इस बाइक के अंदर आपको डायमेंशंस काफ़ी अच्छे दिए गए हैं। लाइक बाइक लाइट वेट है, 136 केजी का कर्व वेट दिया गया है, 10 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी है, 794 mm की आपको सीट हाइट देखने को मिलती है। इंस्ट्रूमेंट कंसोल आपको fully digital plus LCD type का दिया गया है, जिसमें आपको सारे बेसिक रिमाइंडर फीचर देखने को मिल जाएंगे बाइक से रिलेटेड। एंड इसमें आपको मोबाइल फोन कनेक्टिविटी वाले सारे फीचर देखने को मिलते हैं। ऑल एलईडी लाइट्स का सेटअप है। फ्रंट में हेडलाइट एलईडी दी गई है with day time running LED DRLs के साथ। एंड दोस्तों टेल लाइट भी आपको एलईडी देखने को मिलती है। साथ ही Heroextreme125R के अंदर आपको इंडिकेटर सॉफ्ट फिनिशिंग के साथ एलईडी ऑफर किए गए हैं। काफ़ी अच्छे कंफर्ट फीचर ऑफर किए गए हैं। बाइक में आपको काफ़ी अच्छे super wide tubeless tyre offer किए गए हैं। लाइक फ्रंट का टायर 90 बाई 90 सेक्शन का है और रियर टायर 120 बाई 70 सेक्शन का है। दोनों ही टायर आपको 17 इंच के अलॉय व्हील के साथ ट्यूबलेस टायर ऑफर किए गए हैं। बाइक में फ्रंट में 240 mm की सिंगल डिस्क प्लेट दी गई है विद एबीएस के साथ। ओके, एंड यहाँ पर आपको रियर पार्ट में 130 mm के ड्रम ब्रेक देखने को मिलते हैं। बड़े आराम से ये बाइक आपको लाइक 60 से पैंसठ किलोमीटर पर लीटर तक का माइलेज ऑफर कर देगी, जो कि कंपनी क्लेम करती है। काफ़ी अच्छी बात है। कंपनी की तरफ से इस बाइक में आपको लाइक तीन कलर ऑप्शन देखने को मिलते हैं। फर्स्ट रहता है cobalt blue and second far storm red and third रहता है स्टैलियन ब्लैक। आप अपनी पसंद के हिसाब से कोई से कलर ऑप्शन भी बाय कर सकते हैं। बाकी दोस्तों प्राइस के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी अच्छे फीचर ऑफर किए गए हैं हीरो की तरफ से एक्सट्रीम R के अंदर। इसमें दो वेरिएंट आते हैं, पचानवे हज़ार का बेस वेरिएंट है और दोस्तों निन्यानवे हज़ार का टॉप वेरिएंट है। टॉप वेरिएंट भी बाय कर सकते हैं। लुक्स डिजाइन स्टाइल पर्सनली मेरे को काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लगे हैं। ओवरऑल देखने में ये बाइक 125 सीसी की लगती नहीं है, ओवरऑल 160 सीसी सेगमेंट की लगती है देखने में। काफ़ी ज़्यादा बल्कि है, अट्रैक्टिव साइड पैनल बनाए हैं आपको। मैं बता दूँ स्प्लिट सीट है, आप कंसिडर कर सकते हैं। अब बात करते हैं Tvs Raider के बारे में, जो कि दोस्तों 125 सीसी की ये भी आती है और प्राइस लगभग दोनों बाइक के सिमिलर ही हैं। ओके, मैं आपको बता दूं टीवीएस ने क्या क्या फीचर ऑफर किए गए हैं, कितनी पावर ऑफर की गई है Tvs Raider के अंदर। तो दोस्तों इस बाइक के अंदर आपको लाइक 124.8 सीसी का air plus oil cooled three valve single cylinder engine offer किया गया है। एंड दोस्तों इसमें आपको 11.2 एचपी की पावर देखने को मिलती है, 11.2 न्यूटन मीटर का टॉर्क देखने को मिलता है। बाइक में आपको BS6 compliant engine देखने को मिलता है with five speed gearbox transmission के साथ। आपको इंजन में साइड स्टैंड इंजन कट ऑफ वाला फीचर भी दिया गया है, जो कि आपको Xtreme125R के अंदर देखने को नहीं मिलता है। बाइक के अंदर फ्रंट में टेलीस्कोपिक फोक्स हैं, रियर पार्ट में monoshock, five step adjustable suspension दिए गए हैं, वो भी गैस चार्ज। तो दोस्तों यहाँ भी ये बाइक आगे निकल जाती है फीचर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से। एंड बात करें अदर फीचर्स के बारे में तो डायमेंशंस काफ़ी अच्छे दिए गए हैं। Bike like Hero Xtreme125R से लाइट वेट है, because 123 KG की बाइक है ये, एक कुंटल 23 किलो की। और दोस्तों इस बाइक में आपको 10 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी देखने को मिलेगी, 780 एम एम की सीट हाइट है एंड 180 एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस है। Fully digital plus TFT colour display वाला इंस्ट्रूमेंट कंसोल देखने को मिलता है। इसमें आपको सारे कनेक्टेड फीचर देखने को मिलते हैं बाइक से रिलेटेड। इंस्ट्रूमेंट कंसोल के बारे में बात करें तो Heroextreme125R से Tvs Raider में बेटर देखने को मिलता है। ओवरऑल लाइटिंग सेटअप के बारे में बात करें तो यहाँ पर आपको एलईडी हेडलाइट देखने को मिलती है एनिमलिस्टिक टाइप की। एंड दोस्तों टेल लाइट भी एलईडी दी गई है, बाकी यूएसबी चार्जिंग पोर्ट भी है। And tyre section Heroextreme125R से Tvs Raider के थोड़े से पतले हैं। ओके, जिसकी वजह से आपको माइलेज में भी थोड़ा इंप्रूवमेंट देखने को मिल सकता है अकॉर्डिंग टू Xtreme125R। Like इस बाइक का फ्रंट टायर आपको हंड्रेड बाई एट्टी का देखने को मिलेगा और रियर टायर हंड्रेड बाई नाइन्टी का। दोनों ही टायर सेवनटीन इंच के अलॉय व्हील के साथ ट्यूबलेस टायर ऑफर किए गए हैं और दोनों ही आपको ब्रेकिंग सिस्टम दोनों ही टायर के अंदर ड्रम ब्रेक देखने को मिलेंगे वन थर्टी एम एम के। तो ब्रेकिंग सिस्टम के मामले में Heroextreme125 बहुत ही ज़्यादा आगे निकल जाती है, because उसमें आपको सीबीएस के साथ एबीएस भी ऑफर किया गया है। बड़े आराम से ये बाइक आपको लाइक 60 किलोमीटर पर लीटर का माइलेज ऑफर कर देगी, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। कंपनी की तरफ से इसमें आपको काफ़ी सारी कलर स्कीम देखने को मिलती है। फर्स्ट रहता है fiery yellow colour, striking red colour second and blazing blue third and wicked black. इसमें फोर कलर ऑप्शन देखने को मिलते हैं। पसंद के हिसाब से कोई सा कलर ऑप्शन भी बाय कर सकते हो। बाकी ये बाइक आपको ऑन रोड 1 लाख से दोनों ही ऊपर देखने को मिलती हैं। प्राइस के पॉइंट ऑफ व्यू से दोनों बाइक के अंदर आपको काफ़ी अच्छे फीचर देखने को मिल जाते हैं। बाकी ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कौन सी बाइक देखने में पसंद आ रही है। पर्सनली मैं आप अपना ओपिनियन दूं तो मेरे को 2024 Heroextreme125R देखने में काफ़ी अच्छी लग रही है। बाकी Tvs Raider के अंदर भी काफ़ी अच्छे फीचर दिए गए हैं, उसके लुक्स डिजाइन स्टाइल काफ़ी अच्छे हैं, तो आप उस बाइक को भी कंसिडर कर सकते हैं। बट दोस्तों Heroextreme125R के अंदर आपको इंडिकेटर एलईडी दिए गए हैं, बट Tvs Raider के अंदर आपको हेलोजन देखने को मिलते हैं।
तो ये आप लोगों के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कौन सी बाइक पसंद आई है। बाकी दोनों बाइक से रिलेटेड कोई डाउट रह गया वो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। वीडियो इन्फॉर्मेटिव अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नया है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मेरे ओपिनियन है पर्सनली आप Heroextreme125R की तरफ जा सकते हैं because looks काफ़ी अट्रैक्टिव हैं और दोस्तों ये टॉप लेटेस्ट मॉडल एक ऐसा है जो कि 160 सीसी देखने में लगता है। ओके, बाकी दोस्तों वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर देना। मिलते हैं आपसे अगले एक ऐसी न्यू इंटरेस्टिंग और अपडेटेड वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.